Hello everyone, I welcome you all on abhimanu IAS. So मेरा नाम है दीपाली कक्कड़ एंड abhimanu IAS की एक पहल जिसका नाम है अभ्यास 2.0 में आप सबका मैं स्वागत करती हूँ, राइट। सो इस सीरीज़ में हम HCS exam के लिए हमारे स्पेसिफिक सेशंस लेके आते हैं और जो भी हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उसको कवर करते हैं, राइट। सो आपके पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, राइट, हमारा क्वांट हो गया, Haryana GK हो गया, इन सब के सेशन जो है अभी हमारे आपके साथ साथ चल रहे हैं। तो I hope कि आपको ये सेशंस हैं जो बहुत अच्छे लग रहे हैं एंड आप इसको जो है लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करेंगे, ठीक है जी। सो आज का सेशन करेंगे हमारा Haryana GK का सेशन नंबर है ये फिफ्थ, और इस सेशन में आज हम जो है बहुत इंपॉर्टेंट अपना बोल सकते हैं टॉपिक्स और कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक भी बोल सकते हैं, जिसे जैसे कि नेशनल पार्क्स हो गए हमारे, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होगी, वेटलैंड्स हो गए, इनको डिस्कस करने वाले हैं। एंड you can assure कि इनको रिवाइज करके आप अपने मार्क्स जो है उनको कंफर्म कर लें, राइट। सो शुरू करते हैं। हरियाणा का मैप आपके सामने है और जब भी आपने अपनी रिवीजन शुरू करनी है हरियाणा की तो एक बार हरियाणा के मैप को अच्छे से रिवाइज कर लेना है कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे सिचुएटेड है, राइट। और जो हम इंपॉर्टेंट प्लेसेस देख रहे हैं then you will able to understand कि वो कहाँ पे है, क्लियर। सो अब हम शुरू करेंगे अपने हरियाणा के कुछ इंपॉर्टेंट हम बोल सकते हैं इन्वायरमेंट के इंपॉर्टेंट जो कंजर्वेशन एफर्ट्स है उनके बारे में बात करेंगे, राइट। सो हरियाणा के पास सबसे पहले हमारे पास क्या है, दो नेशनल पार्क हैं, एट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, दो कंजर्वेशन एरिया हैं, ठीक है। ऐसे ही बर्ड्स एंड ब्रीडिंग के सेंटर हैं छः, दो डियर पार्क हैं। गवर्नमेंट जो है ऑफिशियली उन्होंने वन लिखा है, ठीक है। और ऐसे ही, अ, फाइव जो है ब्रीडिंग सेंटर जो है ऑफिशियली गवर्नमेंट के जो है डाटा पे हमें देखने को मिलते हैं। फोर्टी नाइन हर्बल पार्क्स हैं जो कि मैनेज करता है forest department of the Haryana, clear है। अब सबसे पहले हमें क्या देखना है, नेशनल पार्क, ठीक है। नेशनल पार्क से पहले मैं आपके साथ थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगी कि what is the difference between national park, a wildlife sanctuary and biosphere reserve, ठीक है। सो नेशनल पार्क्स होते हैं हमारे, क्लियर। उसके बाद क्या होती है हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं एंड लास्ट is, ठीक है, बायोस्फीयर रिजर्व, क्लियर। इनका डिफरेंस हमें सबसे पहले देख लेना है सो that आगे हमें कोई कंफ्यूजन ना हो। सो नेशनल पार्क जो होते हैं, क्लियरली ये सारी ही चीज़ें जो होती है क्या किसके लिए होते हैं हमारे ये national park, wild life sanctuary या फिर biosphere reserve, to protect the environment, to conserve the environment. अब जो नेशनल पार्क्स होते हैं ना, इसमें फ्लोरा, फोना, वेजिटेशन के साथ साथ जो एनिमल्स हैं, ठीक है, नेशनल पार्क में वो सब प्रोटेक्ट किया जाएगा। लैंडस्केप्स जो हैं वो भी प्रोटेक्ट किए जाएंगे। और क्या चीज़ प्रोटेक्ट की जाएगी, कोई अगर हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट जगह है, जैसे भीमबेटका की केस जो है मध्य प्रदेश में, अगर वो किसी नेशनल पार्क के एरिया में आ रहे हैं तो उनको भी क्या है, प्रोटेक्ट किया जाएगा। क्लियर। उसके बाद अगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की हम बात करें तो नाम से क्लियर है, जो स्पेसिफिक किसी वाइल्ड लाइफ, ठीक है, जो भी उस क्षेत्र में वाइल्ड लाइफ है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो बनाई जाती है उसको हम वाइल्ड लाइफ बोलते हैं। एंड बायोस्फीयर रिजर्व अगेन सभी प्रकार की फ्लोरा फौना, ठीक है, मतलब कि एनिमल्स, वेजिटेशन एंड उसके साथ साथ जो ट्राइबल पीपल वहाँ पे रह रहे हैं उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करने की बात करता है। ठीक है, बायोस्फीयर रिजर्व्स के तीन जोन होते हैं। एक होता है हमारा कोर जोन जिसमें कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ नहीं की जाती है। ठीक है, उसके बाद होता है एक बफर जोन एंड then होता है हमारा एक ट्रांजिशन जोन। ठीक है, तो कोर जोन में बायोस्फीयर रिजर्व्स में कोई भी एक्टिविटी जो है अलाउ नहीं की जाती है। बफर जोन में कुछ एक्टिविटीज़ जो जहाँ पे हम बोल सकते हैं जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स पीपल हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट है, वो कुछ अलाउ कर दी जाती हैं। एंड ट्रांजिशन जोन होता है उसमें कंपेरेटिवली और कुछ एक्टिविटीज़ जो है ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट अलाउ कर दी जाती है। इंडिया में अब कितने बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं? 18। क्लियर है, याद रहेगा 18 कौन कौन से हैं, ये हमें जो है ज़रूर रिवाइज करके जाना है। एंड उसके बाद 12 ऐसे हैं जो कि यूनेस्को के मैन एंड, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी जो प्रोग्राम है मैप का भी पार्ट है। क्लियर है। सो आज हम हरियाणा स्पेसिफिक देखेंगे। हरियाणा में हमारा कोई भी बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो नहीं है। क्लियर है, इस चीज़ को हमें याद रखना है। ठीक है जी। उसके बाद अब हमने देख लिया कि क्या इनमें मेजर हम कंजर्व करते हैं। अब कौन डिक्लेयर करता है? नेशनल पार्क को डिक्लेयर करती है गवर्नमेंट। ठीक है, गवर्नमेंट डिक्लेयर करती है कि इतना एरिया जो है वो क्या रहेगा, नेशनल पार्क रहेगा। अब ये गवर्नमेंट सेंटर की भी हो सकती है या फिर स्टेट की भी गवर्नमेंट जो हो सकती है। अगर किसी नेशनल पार्क की बाउंड्रीज में कोई भी चेंज करने हैं तो वो सिर्फ स्टेट लेजिस्लेचर के अप्रूवल के बाद ही किए जा सकते हैं। क्लियर है। अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को कौन डिक्लेयर करेगा? कोई भी स्टेट गवर्नमेंट जो है वही डिक्लेयर करती है। क्लियर। ऐसे ही हमारा बायोस्फीयर रिजर्व जो है अगेन ये हमारी सेंटर जो गवर्नमेंट है वो करती है। ठीक है, उसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करें बाउंड्रीज की, सो नेशनल पार्क जो होते हैं इनकी जो बाउंड्रीज होती हैं ये कहीं हद तक क्या होती हैं, डिफाइंड होती हैं। ठीक है, ये डिफाइंड की जाती हैं, काफ़ी एक्सटेंसिव एरिया होता है, काफ़ी लॉन्ग एरिया होता है नेशनल पार्क्स का। इसके अंदर जैसे कोई बर्ड सेंचुरी आ जाती है, कभी कोई वेटलैंड आ जाता है, कभी कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आ जाती है। ठीक है, सो काफ़ी वाइड होती हैं बट डिफाइंड होती हैं। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, इनकी बाउंड्रीज लेस डिफाइंड होती हैं क्योंकि वाइल्ड लाइफ को कंजर्व कर रहे हैं।
अब वाइल्ड लाइफ है वो क्या है, एक एक जगह से दूसरी जगह जो है जाती रहेगी, ठीक है, माइग्रेट करती रहेगी अपने फूड की जगह में, शेल्टर के लिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो बाउंड्रीज हैं वो कम डिफाइंड होती हैं। ऐसे ही अगर हम बायोस्फीयर रिजर्व्स की बात करें तो core zone, buffer zone, transition zone से हमें पता चलता है कि बायोस्फीयर रिजर्व्स भी डिफाइंड होते हैं। क्लियर है? सो I hope ये मेजर जो डिफरेंस है हमें अब क्लियर हो गया है। हरियाणा में कोई भी बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं हमारी एट एंड नेशनल पार्क हैं हमारे दो, ठीक है जी। तो इन सबको हम जो है अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो चलते हैं अपने सबसे पहले नेशनल पार्क के डिस्कशन की ओर, ठीक है। कौन डिक्लेयर करता है, सेंटर या फिर स्टेट गवर्नमेंट। सबसे पहला हमारा नेशनल पार्क है सुल्तानपुर नेशनल पार्क, ठीक है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, गुड़गांव डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। एंड ये जो नेशनल पार्क है, क्लियर है, इसका सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम बात करें कि किसको क्रेडिट किया जाता है इस डिस्कवरी का, इस नेशनल पार्क की, so that is the Peter Jackson, ठीक है। दो नेम्स आते हैं, Peter Jackson and Salim Ali. So 1971 में, ठीक है, सबसे पहले 1971 में सुल्तानपुर को एक बर्ड सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था। अभी ये न्यूज़ में भी था, दो चार दिन पहले ही। ये सुल्तानपुर नेशनल पार्क बोल सकते हैं हम इसे, हम अपने इसे वेटलैंड बोल सकते हैं एंड बर्ड सेंचुरी, क्लियर है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नहीं, बर्ड सेंचुरी से पहले डिक्लेयर किया गया था 1971 में with the efforts of Peter Jackson, ठीक है। और उसके बाद जो है इसको हम नाइनटीन, अ, 1991 में जो है इसे एक नेशनल पार्क का जो है दर्जा दिया गया था after the efforts of doctor Salim Ali, ठीक है जी। सो ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं हमें याद रखनी है। अब इसमें सुल्तानपुर नाम का एक एंशिएंट लेक भी जो है वो प्रेजेंट है, ठीक है। सो जो डेट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और सुल्तानपुर क्या है हमारा, सबसे पहले 1971 में बना एक बर्ड सेंचुरी, ठीक है, with the efforts of Peter Jackson. And 1991 में क्या बना, एक नेशनल पार्क बन गया। अब नेशनल पार्क है, जब बर्ड सेंचुरी था तो जो बर्ड्स आ रही थी उनको प्रोटेक्ट करने वाला था। अब किसको प्रोटेक्ट करेगा, वहाँ के बाकी सब फ्लोरा, बाकी सब वाइल्ड लाइफ को भी, बाकी सारी वेजिटेशन को भी, और क्योंकि नेशनल पार्क है तो कोई हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट अगर जगह है उसको भी, जैसे कि हमारा सुल्तानपुर लेक। क्लियर है जी। सो अराउंड क्या होता है, 250 बर्ड स्पीशीज, ठीक है, 250 तरह की बर्ड स्पीशीज एंड लाख तक जो है पॉपुलेशन जाती है, ठीक है। इस साल भी अभी मैंने जो न्यूज़ में देखा सम 40,000 ऑफ द बर्ड्स जो है वो आ चुकी हैं एंड क्या है ये डिक्लाइन है नंबर, ठीक है। बोला जा रहा है 40% बर्ड जो है इस बार वो कम आई हैं। कहाँ कहाँ से आती हैं, यूरोप से आती हैं, ठीक है, साइबेरिया से आती हैं, अफगानिस्तान से जो होती हैं माइग्रेटरी बर्ड्स कोल्डर रीजन से जो है इस एरिया में आते हैं in the search of food, ठीक है, या फिर शेल्टर, क्योंकि वहाँ पे क्या है उनको फूड अवेलेबल अब नहीं रहेगा। और उसके साथ साथ जो होते हैं उनके हम बोल सकते हैं कि ये एक, अ, जो आ, कौन से हम बोल सकते हैं रिप्रोडक्टिव ग्राउंड्स भी ये रहते हैं हमारे जो इंपॉर्टेंट लेक्स होते हैं इंडिया के, ठीक है, during the winter seasons of the migratory birds, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि इसका एरिया कितना है, सो एरिया भी देख लीजिए, 1.42 स्क्वायर किलोमीटर एरिया है। क्लियर। ये एक क्या है, बर्ड सेंचुरी है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, एक नेशनल पार्क भी है एंड एक रामसर साइट भी है। रामसर साइट इसको 2021 में ही डिक्लेयर किया गया था। क्लियर है जी। उसके बाद अगर वेजिटेशन की बात करें, ट्रॉपिकल एंड ड्राई डेसिडियस जो है वेजिटेशन इसमें मिलती है। एक्वेटिक वेजिटेशन भी बहुत मिलती है क्योंकि क्या है, एक लेक है, एक वेटलैंड है, ठीक है। वेटलैंड कौन से क्षेत्र होते हैं इसके भी हम जो है आगे जब डिस्कस करेंगे स्पेसिफिकली एक बार उनकी भी डेफिनेशन देख लेंगे, ठीक है जी। सो तो सुल्तानपुर के बारे में हमने ये देख लिया कि कब इसकी फॉर्मेशन हुई। अब फ्लोरा एंड फौना में से क्या इनकी मेजर है, हमने सबसे पहले देखा ट्रॉपिकल एंड ड्राई डिसीडियस जो है एंड एक्वेटिक जो है फ्लोरा यहाँ पे ज़्यादातर मिलती है। ग्रासेस, ढोक, कैर, तेंदू, बेर, जामुन, बनियान ट्री, नीम ट्री जो है यहाँ पे मेजर वेजिटेशन का रूप है। क्लियर है। अब फौना की बात करें तो विंटरिंग ग्राउंड है फॉर the waterfowl. Clear. उसके साथ साथ कौन सी बर्ड्स आती हैं, common hawk, purple sunbird, black francolin, ठीक है, साइबेरियन क्रेन, ठीक है, साइबेरियन क्रेन, उसके बाद greater flamingos, common teal, common green shank ruff, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ की जो है बर्ड स्पीशीज हैं। एंड अगर एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करना चाहे तो इन स्पीशीज के नाम जो है वहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। अगर हम मेजरली ये याद रखेंगे ना कि किस चीज़ के लिए सुल्तानपुर फेमस हुआ है, तो सबसे पहले एक बर्ड सेंचुरी के रूप में फेमस हुआ क्योंकि बहुत सारी बर्ड्स आती हैं। बर्ड्स कहाँ पे आती हैं, मेजरली वेटलैंड्स पे, ठीक है। और वेटलैंड्स क्या होते हैं ये भी देख लेते हैं। एक ऐसा क्षेत्र जहाँ पे जल खड़ा हो गया, ठीक है, सिक्स मीटर तक की डेप्थ तक, उसमें इतनी फ्लोरा एंड फौना है कि अगर बर्ड्स आएंगी तो उनको क्या है, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ फूड मिल जाएगा, ठीक है। ये ग्राउंड वाटर रिचार्ज करते हैं। वेटलैंड क्या है, एक पानी खड़ा हो गया, कहीं भी खड़ा हो गया, उसको वेटलैंड बोल सकते हैं, ठीक है। कहीं भी पानी खड़ा हो गया छः मीटर की डूंगाई तक, उसको वेटलैंड बोल सकते हैं। अब वो पानी क्या है, चाहे किसी लेक में खड़ा हो, चाहे किसी टैंक में खड़ा हो, क्लियर। सो सुल्तानपुर क्या है हमारा एक नेचुरल वेटलैंड भी है, ठीक है। कंफ्यूज मत कीजिए, अगर अभी समझ नहीं आया तो एज अ वेटलैंड हम इसको दोबारा डिस्कस करेंगे। अभी एज अ नेशनल पार्क इसकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपने याद रखनी है, ठीक है ना, कि 1971 में बर्ड सेंचुरी बना था, 1991 में नेशनल पार्क बना था, ठीक है जी। उसके बाद जो मेन फाउंडर हम बोल सकते हैं पीटर जैक्सन, क्लियर। और कौन सी तरह की हमारी इसमें जो वेजिटेशन मिलती है, that is a tropical and dry deciduous, ठीक है जी। 1.4, अ, स्क्वायर किलोमीटर का जो है हमारा इसका एरिया है। और डिस्ट्रिक्ट कौन सा हो गया, गुड़गांव, ठीक है। ये भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है हमने देख ली। नेक्स्ट हमारा जो नेशनल पार्क है that is the Kalesar national park, ठीक है। कालेसर नेशनल पार्क एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जो कि foot hills of Shivalik range में सिचुएटेड है, ठीक है। सो देखते हैं ये कहाँ पे हमारा सिचुएटेड है। सबसे पहले इसका नाम की हिस्ट्री अगर हम देखें तो कालेसर जो इसको नेम मिला है वो नेम मिला है हमें जो एक इसमें कालेसर नाम का शिव जी का टेम्पल है, उन्हीं से जो ये नेम है कालेसर को मिलता है। क्लियर है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमें याद रखनी है। क्लियर है जी। एंड अब ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, तो यमुनानगर, ठीक है। शिवालिक के फुट हिल्स की हमने बात की थी। शिवालिक कौन कौन से रीजन में मिलता है, पंचकुला, यमुनानगर एंड अम्बाला, ठीक है। तो यमुनानगर जो रीजन है and adjoining with the Himachal Pradesh state में ये नेशनल पार्क है, क्योंकि नेशनल पार्क मैंने बोला था काफ़ी वाइड होते हैं, तो कई बार क्या होता है एक से ज़्यादा स्टेट्स में भी जो इनका एरिया है वो कवर होता है। क्लियर है। अब इनमें जो है बायोडाइवर्सिटी को देख लेते हैं। Sal forest, khair forest, patches of grass land जो है यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। उसके साथ साथ ठीक है काफ़ी मेडिसिनल प्लांट्स, ठीक है, जो है यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। Clear. Leopard, ghoral, barking deer, sambar, चीतल, पाइथन जो है यहाँ की मेजर जो है हमें देखने वाली एनिमल स्पीशीज़ को हम बोल सकते हैं। एंड क्योंकि ये उत्तराखंड से एडजॉइनिंग है तो काफ़ी जो है एलिफेंट्स जो होते हैं, लियोपर्ड जो होते हैं, टाइगर होते हैं, वो भी इन पार्क में काफ़ी बार देखे जाते हैं, ठीक है जी। सो उसके साथ जो हमारी इसमें वेजिटेशन मिलती है वो होती है हमारी ट्रॉपिकल मॉइस्ट डिसूडियस जो तरह की हमारी वेजिटेशन मिलती है, राइट। तो ये सारी पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगी जिसमें आप जो है अपने रिवीजन के लिए दोबारा से जो है रिवाइज कर सकते हैं पीडीएफ के थ्रू भी। पीडीएफ हमारे पोर्टल पे मिलेगी आपको, abhipedia पोर्टल पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लियर है जी। सो अब हम बात करेंगे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का हमने देखा था कि इनको स्टेट डिक्लेयर करती है, राइट। जो ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज होती हैं वो लूजली डिफाइंड होती हैं, क्योंकि वाइल्ड लाइफ है वो एक जगह से दूसरी जगह चली जाएगी। मेजरली किसी ना किसी वाइल्ड लाइफ को, ठीक है, मतलब कि एनिमल स्पीशीज़ को कंजर्व करने के लिए। बट ये तो नहीं है कि सिर्फ एनिमल को कंजर्व करेंगे, बोलेंगे सारी वेजिटेशन को हम प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, क्योंकि एनिमल्स के सर्वाइव करने के लिए हमारी जो वेजिटेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है, बट प्राइम फोकस जो रहेगा वो एलिमेंट, अ, जो है एनिमल्स रहते हैं। क्लियर है जी। अब हरियाणा में हमारी जो है एट, ठीक है जी, total eight wild life sanctuaries हैं जिनकी हम बात करने वाले हैं। फर्स्ट है भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, झज्जर में है, काफ़ी फेमस है, ठीक है। इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कब डिक्लेयर किया गया था, 2009 में, ठीक है। 2009 में इसको जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो डिक्लेयर किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है ये हमारी, क्लियर है। उसके बाद हम बात करेंगे खपड़वास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। ये तो हमें दोनों याद ही रहनी चाहिए कि भिंडवा और भिंडवास और जो खपड़वास है ये हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोनों कहाँ पे है, झज्जर में। इसको 1991 में सबसे पहले जो है एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया था, ठीक है। और अभी इसमें एक इको सेंसिटिव जोन भी जो है डिक्लेयर किया गया है। And what is meant by eco sensitive zone?
इको सेंसिटिव वो जोन्स होते हैं जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज से सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। तो ऐसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का कुछ रीजन जो है क्या बोल देंगे, अगर इसमें हमने क्या है किसी टिम्बर की कटिंग की, क्योंकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज़ क्या है अलाउड रहती हैं, ठीक है। पर क्या किया, अगर हमने टिम्बर कटिंग की, वुड के लिए अगर कटिंग कर दी तो वह क्या है इकोनॉमिक एक्टिविटी है, बट एरिया हमारा क्या है उस चीज़ को लेके सेंसिटिव है, वो एरिया जो है वो डिग्रेड हो जाएगा। तो इको सेंसिटिव जोन्स में जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं उन पर रोक लगा दी जाती है। क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारी नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, जो कि रेवाड़ी में है, ठीक है जी। ये भी 1987 में इसको जो है डिक्लेयर किया गया था। 2004 के अराउंड जो है इसमें भी कुछ इको सेंसिटिव जो जोन्स हैं, ठीक है, वो डिक्लेयर कर दिए गए थे। कौन सी? Nahar wild wild life sanctuary, district कौन सा है? रेवाड़ी। इनमें से आप जो है अपने मेजर क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट हम बात करेंगे छिलछिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की। जो ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में। कब डिक्लेयर की गई थी? अगेन 1986 में, ठीक है। मेजरली हमारी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये 1987-86 में जब एफर्ट्स लिए गए थे नेचर कंजर्वेशन के, तब डिक्लेयर की गई थी। अगेन इसका भी जो है 2004 में एक इको सेंसिटिव जो जोन है वो डिक्लेयर कर दिया गया था कि इस जोन में अगर हम क्या है कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी करेंगे तो वो हमारी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के एफर्ट्स को क्या है कम कर देंगी, तो उनको प्रोहिबिट कर दिया गया था। क्लियर है जी। नेक्स्ट हम अपनी देखेंगे जी Kalesar wildlife sanctuary. Kalesar wildlife sanctuary, Kalesar क्या है हमारा एक ये नेशनल पार्क भी है। हमने देखा था दो नेशनल पार्क थे हमारे, सुल्तानपुर एंड कालेसर, ठीक है जी। तो ये जो नेशनल पार्क है, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये हमारी सबसे बड़ी जो है, ठीक है, लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है। इसको 2005 के अराउंड आएगा जो है डिक्लेयर किया गया था। क्लियर है जी। सो, ये कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है इसको 2003 के अराउंड जो है डिक्लेयर किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हमें याद रखना है। नेक्स्ट है Abu Sahar wildlife sanctuary Dabwali Sirsa में, ठीक है। सारी ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का आपने क्या करना है, इन सभी का हमें साथ साथ डिस्ट्रिक्ट देखते हुए चलना है। इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को डिक्लेयर किया गया था अगेन इन 1987, ठीक है। सो सभी के हमने क्या देखते हुए चलने हैं, ईयर, क्लियर, और उसके साथ साथ हमें इनका जो डिस्ट्रिक्ट है वो देखना है। क्लियर होगा जी। नेक्स्ट है खोल ही रत, रायतन, कहीं कहीं इसको रायतन भी लिखता है, ठीक है, Ratan wildlife sanctuary and Bir Shikargarh, Shikargarh wildlife sanctuary Pinjore, ठीक है, पंचकुला। सो, ये दोनों जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये कहाँ पे है जी, पंचकुला में है। जो खोल ही रतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसको 2004 में डिक्लेयर किया गया था, राइट। एंड जो हमारी Bir Shikargarh wildlife sanctuary है इसको 1987 में ही डिक्लेयर किया गया था। यहाँ लिख लेते हैं 1987 में ही डिक्लेयर किया गया था। अगेन 2004 में इसका भी कुछ रीज़न जो है वो इको सेंसिटिव जोन बन गया था, राइट। सो सभी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के कभी जो डिस्ट्रिक्ट है वो दोबारा देख लेते हैं। Bindwas wildlife sanctuary Jhajjar, right. Khapradwas wildlife sanctuary again Jhajjar में। नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है ये? रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में। फिर उसके बाद छिलछिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे आ गई? कुरुक्षेत्र में। सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि नेशनल पार्क भी है हमारे हरियाणा का, वो आ गई यमुनानगर में, क्लियर। उसके बाद अबू श-, अबू शहर जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है डब वाली सिरसा में मिलेगी। खोल ही रतन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पंचकुला में है। एंड ऐसे ही बीर शिकारगढ़ जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये भी हमें कहाँ मिलेगी? पंचकुला में, ठीक है। तो ये एट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं जिनमें इको सेंसिटिव जो जोन्स हैं मेजरली 2004 में ही डिक्लेयर किए गए थे, ठीक है। मोटिव क्या था? पहले इनको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाया गया 1986 एंड 7 के आसपास, सो that जो हमारा वाइल्ड लाइफ है उसको प्रोटेक्ट करें। अब हमने क्या देखा कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का मेन एम क्या रहता है? वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो बाकी वेजिटेशन को प्रोटेक्ट करने के लिए, बाकी जो इन्वायरमेंट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ इको सेंसिटिव जोन्स भी डिक्लेयर किए गए, क्लियर है। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी। नेक्स्ट हम बात करेंगे हमारे वेटलैंड्स की। So as I told you, wetland क्या है? एक ऐसा एरिया जहाँ पे जो है जल भराव है, सिक्स मीटर तक की डेप्थ तक होता है, मैन मेड भी हो सकता है, नेचुरल भी हो सकता है, ठीक है। वेटलैंड के क्या क्या बेनिफिट्स हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या रहता है, जब एक्सेसिव रेन्स होती है तो ये वेटलैंड वाले रीजन्स ही हैं जो हेल्प करते हैं कि ग्राउंड वाटर जो है वो रिचार्ज हो जाए, ठीक है। रिस रिस के जो पानी है वो ग्राउंड वाटर में तब्दील होता है, क्लियर। उसके बाद काफ़ी सारी जो माइग्रेटरी स्पीशीज़ होती हैं विंटर के टाइम पे उनको विंटरिंग ग्राउंड्स मिलते हैं रहने के लिए, फूड के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए, क्लियर है। फिर अगर इतने बर्ड्स आएंगे तो क्या है, ये एक रिक्रिएशनल एनवायरनमेंट भी बहुत अच्छा बन जाता है। काफ़ी लोग जो है विजिट करते हैं, स्पेसिफिकली जो बर्ड सीकर्स होते हैं, क्लियर। तो वेटलैंड जो होते हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है और हमारे रिक्रिएशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। नेचर को प्रिजर्व करेंगे तो हम भी सुंदर चीज़ों को जो है देख पाएंगे, ठीक है। तो दो वेटलैंड्स हैं जो हमारे हरियाणा के हैं, ठीक है। इन दोनों को 2021 में डिक्लेयर किया गया था। क्या डिक्लेयर किया गया है? इनको डिक्लेयर किया गया है एक रामसर साइट, ठीक है। तो रामसर कन्वेंशन है जिसके अंदर ये बोला गया है कि इन वेटलैंड्स को हमें प्रिजर्व करना है। रामसर क्या है, एक जगह का नाम है ईरान में जहाँ पे बैठ के एक कन्वेंशन की गई कि वेटलैंड्स को हमें प्रिजर्व करना है, तो वहीं से रामसर कन्वेंशन जो है ये प्रचलित हुए। सेकेंड ऑफ फेब को हमारा जो होता है रामसर, अ, जो कन्वेंशन डे होता है, वेटलैंड डे जो है मनाया जाता है, क्लियर। सो दो रामसर साइट्स हैं हरियाणा की, ठीक है। वेटलैंड्स क्या है, कोई भी जगह जहाँ पे पानी है, उनमें से ऐसे वेटलैंड जो नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के हैं। हमने क्या देखा है, सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी क्या है, यहाँ पे इंटरनेशनली जो है हमारी बर्ड्स आएंगी माइग्रेट करके, ठीक है। तो ऐसे वेटलैंड जो नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के हैं उनको रामसर साइट का दर्जा दे देना है, कुछ नहीं है, एक टैग है। हरियाणा के कितने रामसर साइट्स हैं? दो। इंडिया के कितनी हैं? 75।
ठीक है, इंडिया का 75 ईयर जो हम आज़ादी का महोत्सव मना रहे थे उसके ही उपलक्ष्य में हरियाणा जो है उसकी दो साइट्स को 2021 में ऐड किया गया। इंडिया की टोटल 75 साइट्स अभी रामसर साइट्स में इंक्लूडेड हैं। उन्हीं दो की हम बात करेंगे। देखिए दोबारा से, ठीक है, भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, हमने इसकी बात की थी। ये एक वेटलैंड है, मैन मेड फ्रेश वाटर, ठीक है। भिंडवास की ही हमने अभी बात की थी कि ये हमारी जो झज्जर में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, राइट, तो भिंडवास की जो झज्जर की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो एक वेटलैंड भी है। यहाँ पे एक मैन मेड, एक इंसानों ने एक जो है रिजर्वायर बना दिया जहाँ पे पानी इकट्ठा होता है, ठीक है। अब इसमें लार्जेस्ट वेटलैंड है ये हरियाणा का, ठीक है। लार्जेस्ट हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी थी? कालेसर, ठीक है जी। जो कालेसर है वो हमारी लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी। लार्जेस्ट वेटलैंड की बात करें तो कौन सा हो गया? भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये लार्जेस्ट वेटलैंड है हरियाणा का। क्लियर है? वेटलैंड जहाँ पे जल स्रोत है, एक पानी इकट्ठा होता है, बर्ड्स आती हैं। अप्रोक्सीमेटली 250 बर्ड स्पीशीज जो है यहाँ पे आती हैं, ठीक है। और 10 ग्लोबली थ्रेटेंड स्पीशीज जो हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये स्टेटमेंट एज it is आपसे पूछी जा सकती है। ये ऑफिशियल डाटा का पार्ट थी कि 10 ग्लोबली थ्रेटेंड स्पीशीज जो है, जैसे कि Egyptian vulture, Steppes eagle, Pallas's fish eagle, black bellied tern, ठीक है, and mammals like nilgai, common mongoose and black naped hare, ठीक है। ये यहाँ की इंपॉर्टेंट हमारी स्पीशीज़ हैं जिनको हमें अपने एग्जाम के लिए याद रखना है, जो कि हमें भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में देखने को मिलती हैं, ठीक है। हमने बात की थी कि जोन्स क्या होते हैं। हमने सबसे पहले क्यों डिफरेंशिएट किया था कि एक नेशनल पार्क क्या है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या है, एक बायोस्फीयर रिजर्व क्या है, क्योंकि कुछ ना कुछ मर्ज हो जाता है। अब एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कहीं पानी भी हो सकता है, ठीक है, कहीं टाइगर कंजर्वेशन भी हो सकती है, तो जोन्स मर्ज हो जाते हैं। क्लियर, इसको हमें याद रखना है इसलिए, ठीक है जी। सो हमने सबसे बड़ा हरियाणा का वेटलैंड कौन सा है हमारा? भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। नेक्स्ट हमारा जो वेटलैंड है, ठीक है, कब डिक्लेयर हुए थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे। दूसरा जो है हमारा सुल्तानपुर का नेशनल पार्क, ठीक है, सुल्तानपुर का दूसरा क्या है हमारा नेशनल पार्क, जहाँ पे अप्रोक्सीमेटली 220 स्पीशीज़ ऑफ जो है हम बर्ड्स की देखते हैं, और इनमें भी हमने बोला है कि 10 स्पीशीज़ ग्लोबली, सेम वही स्पीशीज़ जो है हमारी, ठीक है, Egyptian vulture, Steppes eagle, Pallas's fish eagle, black bellied tern जो है इस वाइल्ड जो हमारे नेशनल पार्क के वेटलैंड में भी देखने को मिलती हैं, ठीक है। अब ये जो है यहाँ पे हमारे और कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट हमारी स्पीशीज़ हैं, ठीक है। सो बार हेडेड गूज हो गया, ठीक है, एंड ग्रे लैंड गूज, ठीक है। अगर हम वर्ल्ड की बात करें तो seven to eight percent population of these two species is found only in Haryana, ठीक है। तो ये दो जो है इंपॉर्टेंट स्पीशीज रिप्रेजेंट करती हैं सुल्तानपुर को, bar headed goose, grey lag goose और एक हमारा साइबेरियन क्रेन भी जो है बहुत फेमस है, ठीक है। सुल्तानपुर जो है हमारा नेशनल पार्क ये बहुत सुंदर है, इसको विजिट करना रिक्रिएशनल मोटिव से भी काफ़ी जो है इंटरेस्टिंग माना जाता है, राइट। सो उसके साथ साथ क्लियर? सो हमने नेशनल पार्क्स देख लिए, अपने वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज देख ली, वेटलैंड्स देख लिए। एक और चीज़ जो हमारी गवर्नमेंट की साइड पे मेंशन है हरियाणा की इन जो फॉरेस्ट है, ठीक है, that is the breeding centres, ठीक है। तो हरियाणा के कुछ इंपॉर्टेंट ब्रीडिंग सेंटर्स हैं, इनके नाम एंड लोकेशन याद रखनी है। जैसे कि चिंकारा ब्रीडिंग सेंटर कहाँ पे है? कैरू भिवानी में, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है एक ब्रीडिंग सेंटर है, चिंकारा ब्रीडिंग सेंटर्स। अब ये ब्रीडिंग सेंटर्स किस चीज़ के लिए हैं? कोई अगर ऐसा हमारा जो जानवर है या पक्षी है वो घायल हो गया है, एक तो उनको क्या है दोबारा से उनको ट्रीटमेंट देनी है और उनकी पॉपुलेशन बढ़ाने के जो एफर्ट्स हैं इन ब्रीडिंग सेंटर्स में लिए जाते हैं, राइट। दूसरा है क्रोकोडाइल ब्रीडिंग सेंटर, वो कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में। वल्चर कंजर्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चंस अलग अलग एग्जाम्स में आए हैं, ये पिंजौर में है, ठीक है। वल्चर की पॉपुलेशन, ठीक है, दोनों ही वेटलैंड्स में हमने देखी थी, ठीक है। और पिंजौर में हरियाणा का जो है एक important vulture conservation and breeding centre है, ठीक है। ये काफ़ी न्यूज़ में भी रहता है, तो इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट है पीजेंट तीतर ब्रीडिंग, ठीक है, जो तीतर का एक ब्रीडिंग सेंटर होता है, कहाँ पे है? मोरनी पंचकुला में। फिर से पीकॉक एंड चिंकारा का जो है वो जहूबा रेवाड़ी में एक और ब्रीडिंग सेंटर है, राइट। तो इन सब ब्रीडिंग सेंटर्स के हमें नाम याद रखने हैं। क्लियर है जी। अब हम क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, how many wild life sanctuaries are there in Haryana? कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं? 5, 6, 7, 8, 9, ठीक है। कितनी है हमने देखी है? 8। सबसे बड़ी कौन सी थी? कालेसर, जो कि एक नेशनल पार्क भी है, ठीक है। डिफरेंशिएट मैंने इसलिए किया था सबसे पहले कि वही चीज़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वही वेटलैंड है, वही नेशनल पार्क है, तो कंफ्यूज मत होइए, ठीक है। सो सबसे बड़ी कौन सी है हमारी? कालेसर। नेक्स्ट देखते हैं अपनी, which national park is famous for the migratory birds? Sultanpur, Kalesar, Deer Park, none of the above, ठीक है। तो कालेसर नेशनल पार्क फेमस है या फिर सुल्तानपुर? सुल्तानपुर, ठीक है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो है इसको वेटलैंड साइट का भी दर्जा दिया गया है, ठीक है ना। हमने अभी देखा था ना, दो वेटलैंड देखे हमने, भिंडवाज एंड सुल्तानपुर, ठीक है ना। भिंडवाज एंड सुल्तानपुर बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं पे जो मेजर माइग्रेटरी स्पीशीज जो है बर्ड्स की देखी जाती हैं। क्लियर है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। नेक्स्ट देखेंगे अपना क्वेश्चन जी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third, consider the following statements regarding the Sultanpur national park, ठीक है। इस तरह से एचसीएस आपके लिए जो है एग्जाम में क्वेश्चन फ्रेम करेगा। क्लियरली इन क्वेश्चंस को आपने अभी ध्यान से देखना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है Sultanpur national park was declared as wild life sanctuary in 1971 with the efforts of Peter Jackson, ठीक है। अब मैं बोलूँगी इस स्टेटमेंट को आपने ध्यान से देखिए, किसी स्टेटमेंट में बहुत सारे फैक्ट्स हैं तो वहाँ पे एग्जामिनर आपको कहीं ना कहीं कंफ्यूज करना चाहता है, ठीक है। और इसमें क्या गलती है मैं आपको वो बता देती हूँ। It was declared as a bird sanctuary, है ना। सुल्तानपुर में सबसे ज़्यादा क्या आती हैं? बर्ड्स आती हैं, ठीक है ना। तो इसको पहले एक बर्ड सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था 1971 में with the efforts of Peter Jackson. बाकी सारी स्टेटमेंट करेक्ट है। 1991 में इसको एक जो है नेशनल पार्क का दर्जा भी दे दिया गया था। क्लियर है। दूसरा है every year more than 100 migratory bird species arrive in the Sultanpur distant, arrive at Sultanpur from distant regions like Siberia, Europe and Afghanistan. बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। सिर्फ कोल्डर रीजन से नहीं, इवन हमारे नियरेस्ट अफगानिस्तान में से भी जो है ये बर्ड्स आते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में पूछा गया था करेक्ट कोड क्या है, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, आंसर हमारा हो गया बी टू ओनली, ठीक है। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी है हमें। 1.42 जो था इसका स्क्वायर किलोमीटर एरिया था। और अगर कहीं स्टेटमेंट आ जाए कि Sultanpur national park is one of the wetland, accurate है वो, ठीक है। दो ही वेटलैंड है, Bhindwas wildlife sanctuary and Sultanpur national park, इनको तो आपने रट लेना है। क्लियर है जी। नेक्स्ट देखिए अब क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, consider the following statement regarding the Bhindwas wildlife sanctuary, ठीक है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में दो क्वेश्चन, अ, जो स्टेटमेंट्स हैं। फर्स्ट है it is a human made fresh water wetland declare as Ramsar site in 2023। दूसरी स्टेटमेंट है it shares border with Khaparwas wildlife sanctuary. कहाँ पे थी खपरवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी? झज्जर में। क्लियर है ना। सो इनमें पूछा गया है कि भिंडवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है, ठीक है, एक इसको रामसर साइट डिक्लेयर किया गया था। रामसर साइट्स क्या होती हैं? वेटलैंड्स होते हैं, ठीक है। पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, हमने देखा था ये ह्यूमन मेड है। गलती कहाँ पे है? इसको 2021, 2021 में ही, सिर्फ 2021 में हरियाणा की दो वेटलैंड्स को रामसर साइट का दर्जा दिया गया था, ठीक है। एक है हमारा सुल्तानपुर, दूसरा है भिंडवास। इन चीज़ को आप रट लीजिए। क्लियर है। सो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हो गई हमारी, एक फैक्ट के कारण हो गई गलत, दूसरी बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी हुई है, क्या पूछा गया है? इनकरेक्ट, गलत कौन सी है ये बतानी है। तो गलत कौन सी हो गई? ए वन ओनली। क्वेश्चन जो हैं ध्यान से करने हैं, करेक्ट इनकरेक्ट नॉन का नॉट लिखा है, इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है, ठीक है। Bhindwas wildlife sanctuary, Khaparwas wildlife sanctuary दोनों कहाँ पे हैं? झज्जर में है। तो दूसरी स्टेटमेंट तो हमारे लिए वैसे ही क्या हो गई थी, इजी हो गई थी करनी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट देख लेंगे, हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, चौधरी देवी लाल हर्बल नेचुरल, ठीक है, जो पार्क है वो कहाँ पे है, ठीक है जी। क्लियर है। तो इस क्वेश्चन में थोड़ी सी कंफ्यूजन आपको हो सकती है, क्लियर। सो ये जो नेशनल अगर नेचर पार्क है तो इसकी बात करें तो ये यमुना नगर में है, क्लियर। और यमुना नगर में अब हम देखेंगे Bir Baraban, Saraswati wildlife sanctuary, Morni hills, Kalesar, कौन सा आता है? तो आता है हमारा कालेसर जो है नेशनल पार्क जो है ये यमुना नगर में आता है, ये एडजॉइनिंग है हिमाचल प्रदेश के साथ। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया हमारा? ऑप्शन डी, ठीक है। तो इस तरह से भी एग्जामिनर कुछ कंफ्यूजिंग क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है जिनको आपने हैंडल करना है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, vulture conservation reserve and the breeding centre कहाँ पे है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, मैंने बोला था।
कि वल्चर कंजर्वेशन रिजर्व जो है हरियाणा का न्यूज़ में रहता है, तो कहाँ पे है? पिंजौर, सोहाना, नन्नौल या फिर जींद, ठीक है। सो आंसर क्या है इसका? ए, पिंजौर, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड इजी क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट देखिए, consider the following statement regarding the Kalesar national park, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट्स हम दोबारा से देखेंगे कालेसर नेशनल पार्क को। दो नेशनल पार्क है, सुल्तानपुर एंड कालेसर। दो ही हमारी जो है वेटलैंड्स हैं, कौन कौन सी है? सुल्तानपुर एंड भिंडवास, ठीक है। और एट हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं। इन सब चीज़ों को आपने एक बार अच्छे से टेबल बना के याद कर लेना है, एग्जामिनेशन में कंफ्यूज नहीं होना है। डेफिनेशंस हमने सभी की समझ ली थी, फिर भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, राइट। सो फर्स्ट है, it falls under the Yamunanagar district of Haryana, ठीक है, and sharing boundary with three states that are Himachal Pradesh, Uttaranchal and UP. तो बोला जा रहा है कालेसर नेशनल पार्क जो है यमुनानगर जिले में आता है और तीन जो है डिस-, अ, हमारे states Himachal Pradesh, Uttarakhand and UP के साथ बॉर्डर शेयर करता है। दूसरी है the park was declared as national park on 8 December 2003 having a area of 1100 and 570 acre, ठीक है। तो दोनों ही स्टेटमेंट क्या है इसमें हमारी बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन मैंने क्यों ऐड किया था, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है जिसमें से क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, तो आपने ये स्टेटमेंट्स याद रखनी है, ठीक है। So both the statements are correct, correct पूछा गया था, आंसर हो गया हमारा सी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर है हमारा eighth, which is the largest wildlife sanctuary in Haryana in terms of the area, ठीक है। एरिया के टर्म्स में सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है, हमने डिस्कस भी की थी, ठीक है, अभी उसी की ही डिस्कशन भी की थी। सो आंसर क्या हो गया जी, कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है, जो कि बाउंड्री शेयर करती है हमारे एक नेशनल पार्क भी है यमुनानगर में है, हिमाचल के साथ, उत्तराखंड के साथ, यूपी के साथ बाउंड्री शेयर करता है। यही हमारी सबसे बड़ी जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। सबसे बड़ा हमारा वेटलैंड कौन सा है, ठीक है, तो ये आपने क्वेश्चन में बताना है, which is, which is the largest wetland, ठीक है। दो ही वेटलैंड है, उनमें से लार्जेस्ट वेटलैंड ऑफ हरियाणा कौन सा है, मैंने ज़रूर इसकी एक्सप्लेनेशन में आपको बताया है। So take it as your question and इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ठीक है। हम ज़रूर उस बच्चे को जो है लाइक करेंगे सो that वो अपनी नॉलेज शेयर कर रहा है, उसको इम्प्रूव कर रहा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है लार्जेस्ट वेटलैंड, इसके बारे में आपने जो है कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। अब इसका बेनिफिट क्या है, रिविजन। एंड रिवीजन के लिए ही हम आपके लिए क्या है टेस्ट सीरीज लेके आ चुके हैं। abhimanu IAS ट्रस्टेड नेम है, ठीक है। हम 25 ईयर्स से सिविल सर्विसेज एग्जाम की प्रिपरेशन करा रहे हैं। We know कि एग्जाम का पैटर्न जो है, ठीक है, वो चेंज होता रहता है, उसी हिसाब से हम टेस्ट सीरीज़ को भी जो है, अ, मोर एग्जाम सूटेबल जो है उनको डिज़ाइन किया जाता है, राइट। सो ये हमारी हरियाणा की जो है कंप्लीट टेस्ट सीरीज़ है। सिर्फ 6500 में आपको 4 जी एस के फुल टेस्ट, 4 हमारे जो है सी सेट के टेस्ट मिल जाएंगे एंड टोटल 26 टेस्ट होंगे। लिंक अगेन आपको इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो ज़रूर अगर आप जो है एनालिसिस करना चाहते हैं कि कहाँ पे आपको प्रिपरेशन की और रिक्वायरमेंट है, so this test series is the solution. And if you feel कि आप बाकी सब तो अच्छे से कर लेंगे, सिर्फ Haryana GK के लिए आपको टेस्ट करना है, तो उसके लिए भी हम आपके लिए टेस्ट सीरीज जो लेके आए हैं सिर्फ 400 में लेके आए हैं। सो आप ये भी जो है चेक कर सकते हैं एंड Haryana GK को भी अपना रिवाइज कर सकते हैं, right. So I hope you find this session good and आपको काफ़ी इसमें लर्निंग्स मिली हैं जो हमारे इंपॉर्टेंट हरियाणा के national park, wild life sanctuaries, wetlands हैं, ठीक है, एंड ब्रीडिंग सेंटर्स। तो इसी तरह abhimanu IAS के साथ जुड़े रहिए, कीप प्रैक्टिसिंग, कीप रिवाइजिंग, जल्दी से अपना जाके फॉर्म फिल कर दीजिए, डेट एक्सटेंड हुई है उसका बेनिफिट लीजिए and do like the video and share it, ठीक है जी। So thank you so much, keep learning, see you in the next session.